हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडी प्लस में दोस्तो आज हम बात करेंगे डिक्स और डर्म क्रीम के बारे में दोस्तो इसके अंदर क्या कंटेंट डाला गया है कितने की ये क्रीम आती है, किस कंपनी की बनाई ही है और कैसे इसका यूज करना है और किस किस प्रॉबलम के लिए ये क्रीम यूज की जाती है दोस्तो इस क्रीम से जुड़ी मैं सारी चान कर ये भी आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ तो दोस्तो आप हमारे वीडियो को लास तक जरूर देखें अगर आप हमारे चैनल मेड़ी प्लस पे पहली बारे हैं तो दोस्तो चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें साथ में वैल आइकन का वटन भी प्रेस करना ना भूलें जिससे कि मैं कोई भी वीडियो अफ्लोड करूँ सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले तो दोस्तो चलोगों बात करते हैं डिक्सोडरम क्रीम के बारे में दोस्तो डिक्सोडरम क्रीम यह Harry John Private Limited की बनाई होई यानि कि बहुत अच्छी कंपनी की एक क्रीम बनाई होई लूटो qlorod oxy chloroquión and k冷conaxol इसके अंदर दिया गया है दोस्तो मैं बता दूँमा आपको इसके अंदर बहुत अच्छा combination डाला गया है दोस्तो मैं आपको इस क्रीम के बारे मि uns 110 भारे मिन बता देता हूँ क्लोबिटास। अल्पिनो mett कि को न जोल दोस्तों ये एक antifall है दोस्तों यह की एक क्रीम होता है दोस्तों यानि की फॉले फॉलक फुनसी जले कटे के लिए बहुत जादा फाइदेमrim believed और क्रीम है तो दोस्तों जान लेते हैं इसके नॉर्मलि यूजускे दाग हो रहे हैं जिसको रिंग absorbed कहते हैं उसको ख कहीं कट गया है दोस्तों उसको ख़त्म करने के लिए वह बहुआ जयादा फायदे मन्द चेहरे पर कील मुहासे दाग धबे ढ़ी जुर्यां फिर कील मुहास की बज़े से अगर आपके चेहरे tabii तो दोस्तो उनको खत्म करने के लिए बहुत जादा फायदेमंद ये क्रीम होती है दोस्तो ये आपके skin में होने वाले infection को भी खत्म करती है और आपके रंग को भी साफ करती है यानि कि आपके चेरे के रंग को भी साफ करने में बहुत जादा फायदे मंद ये क्रीम होती है तो दोस्तों आप समझ गयोगे अगर आपको किसी भी तरह की anti-fungal infection है, anti-vacterial infection है या फिर anti-inflammatory अगर आपको इस तरह की कोई भी problem है जैसे कि दाग, खाज, खुजली, फॉले, फुनसी, जले, इकटे या फिर आपके चेरे पर छोटे-छोटे दाने हो रहे हैं या फिर अगर आपके बॉड़ी में कहीं भी और किसी भी तरह का अगर दाग हो रहा है आपको स्क्रीम से रिलेटेड और भी कोई जानकरी लेनी हैं तो आप हमें एक comment box में बता सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा वीडियो ये मुझे comment box में जरू बतायें तो दोस्तों मिलते हैं नाक्स वीडियो में जब तक के लिए वाय वाय थैंक्स फॉर बॉच्टिंग मैं बीच्ट